Hello aspirants, welcome to main storming session. इसमें हम लोग देखेंगे इंडिया म्यांमार से रिलेटेड कुछ इश्यूज के काफ़ी दिन से न्यूज़ में चल रहा है। मैंने आपको कहा था कि मैं इसको एक ही बार में आपको सारी सिचुएशन क्लियर कर दूँगा ताकि न्यूज़पेपर में बार-बार आपको वो सेम चीज़ रिपीट ना करनी पड़े। प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से भी देखेंगे और साथ में मेंस पर्सपेक्टिव से भी। Okay, but again telling it is not mains 450 plus lecture, सिर्फ लिमिट रखेंगे अपने आप को जो भी करंट इश्यूज चल रहे हैं उससे। ओके, तो, अ, करंट में सबसे इंपॉर्टेंट अगर हमने प्रीलिम्स के लिए कोई, अ, दो चीज़ें जानी थी तो वो थी, एक था brotherhood alliance, right. Brotherhood alliance क्या है? तीन अलग-अलग एथनिक ग्रुप्स का एक अलायंस जो लड़ रहा है वहां की मिलिट्री यानी कि जनता गवर्नमेंट से, राइट। तो इस अलायंस को याद रखेंगे। और इन्होंने जो लॉन्च किया है, जो असॉल्ट लॉन्च किया है मिलिट्री के अगेंस्ट, उसको कहते हैं ऑपरेशन 1027। ओके, तो आपको एग्जाम में ब्रदरहुड अलायंस के बारे में पूछ लिया जाए या ऑपरेशन 1027, तो you should remember. अब यही ऑपरेशन 1027 आपको हाउदी रेबल्स बोल के दे दिया जाए या गाजा पर इसराइल के हमले को लेकर देते, दे दिया जाए तो कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। ऐसे लो हैंगिंग फ्रूट वाले क्वेश्चन आते हैं UPSC में, ओके, हमेशा आते हैं। ऐसे 10-15 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनको आप देखते से टिक मार दोगे, एकदम ईजी होते हैं, ठीक। और ये आपको जानना नहीं है कि तीन, तीन अलग-अलग कौन सी, कौन सी एथनिक ग्रुप जुड़े हुए हैं, लाइक अराकन आर्मी है, उसके बाद फिर एक नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस आर्मी है, तांग लिबरेशन आर्मी है, बट वो नहीं पूछा जाएगा। बट ये कहाँ है, किस रीजन में है और क्या पर्पस है इसका, तो they are fighting the military junta government. अब थोड़ा सा म्यांमार की ज्योग्राफी को समझते हैं जरा। ये देखिए इधर, ये जो आप बड़े उसमें देख रहे हो, these are the, uh, major conflicts, ठीक है, जहां पर बहुत ज्यादा चल रहा है, और ये छोटे-छोटे लेवल पर भी चल रहे हैं, मतलब पूरा म्यांमार आपस में लड़ रहा है, राइट। और ये है हमारी बॉर्डर इनके साथ लगने वाली। अब हमारी प्रॉब्लम ये है कि हमारा कंसर्न जो है पूरा वो लाई करता है दो जगह पर, एक ही रखाइन स्टेट और दूसरा है चिन स्टेट, और तीसरा ये कचिन स्टेट, क्योंकि ये बॉर्डर लगती है इसकी चाइना के साथ। और इसको चाइना कैसे फ्यूल कर रहा है इस पूरे बैटल को इनडायरेक्टली, क्योंकि देखिए, अ, ये जो चिन स्टेट है ना, यहां से निकलता है हमारा कलादान प्रोजेक्ट, अभी मैं आपको दिखाऊंगा वो भी, ऑलराइट। और यहीं से चाइना का भी निकल के जाता है चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर। अब ये जो अराकन आर्मी है, इनका कहना है कि हम चाइनीज इन्वेस्टमेंट को प्रोटेक्ट करेंगे, but at the same time India के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की बात नहीं कर रहे हैं, उस वजह से इंडिया का पूरा प्रोजेक्ट डिले हो रहा है। जबकि ये जो ची-, चिन में लोग हैं ये वही हैं जो हमारे यहाँ पर कुकीज हैं, उन्हीं के एथनिक टाइज हैं इनके साथ। ओके, करीब 30,000 से ज्यादा म्यांमारीज इस वक्त इंडिया में रह रहे हैं। ओके, ये सारा लड़ाई शुरू होने के बाद वो इंडिया की तरफ आए। कई तो लॉ मेकर्स भी आए जो वहां पर गवर्नमेंट का पार्ट थे, लेकिन बाद में हटा दिया गया उनको थ्रू आर्मी। ऑलराइट, तो अब जरा इस इमेज को देखिए, यहाँ पर ये दिख रहा है आपको बामर, इस देश का नाम पहले बर्मा था, उसको नाम को चेंज ही इसलिए किया गया था क्योंकि कहीं ना कहीं ये परसेप्शन बना हुआ था कि ये जो बामर एथनिसिटी है बस इन्हीं लोगों का है ये पूरा देश, ठीक है। ये जो रीजन देख रहे हो ना आप, ये कहलाता है बामर। तो इस परसेप्शन को खत्म करने के लिए ही बर्मा का नाम चेंज करके किया गया म्यांमार। सिमिलरली ये जो डार्क ग्रीन में देख रहे हो this is, uh, Shan people, right. And हमारे लिए मेन कंसर्न है this Rakhine and Rohingyas. ये जो आप येलो में देख रहे हो ये रीजन, क्योंकि यहाँ से सबसे पहले ट्रबल शुरू हुआ था और यहीं से बहुत ज्यादा माइग्रेशन, इंडिया ने दो इलीगल माइग्रेशन फेस किए हैं। पहला ये रोहिंग्यास का फ्रॉम this Rakhine province, और दूसरा ये चिन स्टेट से जो चिन पीपल का मिजोरम की तरफ हुआ है। ये दो चीजें, ऑलराइट। तो इतनी तरह की एथनिसिटी है और ये इतने सारे रेबल ग्रुप्स वहां पर आपस में लड़ रहे हैं। ना थोड़ा सा म्यांमार की हिस्ट्री पे चलते हैं। 1948 में ये ब्रिटिशर्स से आज़ाद हुए, ठीक है, और थ-, 1935 तक तो ये इंडिया का ही पार्ट था। उसके बाद ब्रिटिशर्स ने बर्मा को सेपरेट कर दिया। राइट now independence हुई, ठीक ठाक सरकार चलती रही। वहां पर आज जो आंग सान सू की है उनके फादर थे, वो वैसे ही स्टेटस रखते हैं वहां पर जैसा कि गांधी जी अपने यहाँ पर, ठीक है। 1962 में यहाँ पर इनकी मिलिट्री ने कर दिया कूप, ओके, और जो सू की थी वो भागकर आ गई इंडिया, ठीक है, इंडिया में ही रही, अपनी पढ़ाई लिखाई सब यहीं पे की। बट 1974 तक जाते जाते लगा कि यार, अ, कुछ गड़बड़ है, लाइक मतलब जनता उतनी खुश नहीं है हमारे रूल से। और देखिए एक फैक्ट है, मैं कई बार, अ, इधर उधर वीडियोस पे भी जब देखता हूँ यूट्यूब पे रैंडमली, तो कई आप, अ, बच्चे ही कह सकते हैं, मतलब ना समझ एकदम 21-22 के, जिनको लगता है कि नहीं नहीं इंडिया में एक बार, अ, मिलिट्री रूल होना चाहिए, ओके, यहाँ लोग डेमोक्रेसी का मिसयूज करते हैं। यार मिलिट्री रूल देखा नहीं है लोगों ने अभी। एक बार वर्ल्ड हिस्ट्री उठाइए और देखिए मिलिट्री रूल होता किस तरह का है, कोई राइट्स नहीं रह जाता। और एक बात दिमाग में रखिएगा, चाहे कोई कितना भी बड़ा कितना भी अच्छा इंसान हो, लेकिन अगर आप किसी के हाथ में हथियार दोगे और उस पे उसकी पावर पे कंट्रोल नहीं होगा अगर, तो he is bound to misuse it, ठीक है। इसीलिए ये इंश्योर किया गया कि हमेशा मिलिट्री किसी भी डेमोक्रेसी में मिलिट्री हमेशा एक इलेक्टेड सिविलियन गवर्नमेंट के अंडर में ही रहे। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल दिखाते हैं, आप करियप्पा के बारे में तो जानते ही होंगे, ठीक है, हमारे, अ, पहले डिफेंस चीफ थे, आर्मी चीफ, ठीक है। एक बार ये नेहरू जी के साथ ऐसे ही ड्रिंक व्रिंक कर रहे थे, तो वहां पर ना एक ड्रॉज रखी हुई थी, उसमें, अ, एक अलमीरा रखी हुई थी, उसमें तीन ड्रॉज थे, ठीक? तो उसमें नेहरू जी ने पूछा इनमें क्या है, तो फर्स्ट उन्होंने कुछ एकदम लाइट नोट पे कह दिया, सेकंड लाइट नोट पे कह दिया, थर्ड उन्होंने कहा कि इसमें मेरा प्लान है कि कैसे आपकी गवर्नमेंट को हटाना है मुझे, ओके, मतलब कैसे मुझे, अ, टेक ओवर करना है आपकी गवर्नमेंट को। अब उन्होंने कहा मजाक में ही था करियप्पा जी ने, लेकिन नेहरू जी ने इस चीज को बहुत सीरियसली लिया कि यार ये प्रोबेबिलिटी है। और, अ, नेहरू जी की अगर आप स्ट्रेंथ देखेंगे तो एक चीज पे उनका कमांड बहुत अच्छा था, वो था वर्ल्ड हिस्ट्री पे।
इसलिए उन्होंने इस बात को बहुत सीरियसली लिया, हालाँकि मजाक में कही गई थी, बट उन्होंने मिलिट्री में काफ़ी सारी इस तरह की चीज़ें की, आर्मी एक्ट वगैरह, अ, लागू किए गए, कि ऐसी कई चीज़ें की गई जिसके थ्रू उन्होंने इंश्योर किया कि आर्मी हमेशा एक इलेक्टेड सिविलियन गवर्नमेंट के अंडर में रहे। अरे तो ऐसा नहीं है कि नेहरू जी एकदम बेकार थे, कुछ नहीं था, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। He was very well knowledgeable person. और गांधी जी का नेहरू जी को इलेक्ट करने के पीछे एक मोटिव वही था कि सिर्फ नेशनल या डोमेस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखना है हमें एक लीडर को, हमें ये देखना है कि जो थोड़ी वर्ल्ड लेवल की समझ रखता हो। एंड, uh, जो पार्टी वालों ने आजकल व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के थ्रू चला दिया कि सरदार पटेल पहले प्राइम मिनिस्टर होने थे, तो देखिए nineteen fifty one, uh, न-, uh, 1951 में सरदार पटेल जी की डेथ हो गई थी, 1952 में हमारी पहली इलेक्टेड गवर्नमेंट बनी है आफ्टर इलेक्शन। अरे तो वो सरदार पटेल जी अगर पहले बन भी जाते तो भी बाद में बनना नेहरू जी को ही था। That was also fact. And एक और चीज जो आप अफ्रीकन नेशनल्स को देखकर सीख सकते हो कि जब कोई देश आज़ाद होता है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली कि उसकी 90% आबादी इलिटरेट भी हो और गवर, अ, पुअर भी हो, ऐसे देश के बिखरने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि उस वक्त एक ऐसा लीडर इमर्ज हो जो सबको साथ लेकर चले और मोस्ट इंपॉर्टेंटली कि एटलीस्ट उसके पास टेन्योर थोड़ा सा लंबा हो। अगर 2 साल 3 साल बाद उसकी डेथ हो गई तो फिर आपस में खींचतान शुरू हो जाती है पॉलिटिक्स में और फिर लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं आपस में। ओके, तो नेहरू जी ने 17 साल राज किया एंड उनके अंदर एक बात सबसे अच्छी थी कि अगर कोई कंसर्न रेस करता था, ओके, तो उसको एड्रेस करते थे, उसको इस तरीके से टॉन्टिंग नहीं करते थे कि ये तो सब एंटी नेशनल हैं, ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं, उस तरह की बातें नहीं थी। राइट, तो India was really blessed, we were lucky to have those, uh, leaders of those calibre. मैंने आपको, uh, uh, मिस्टर कामराज के बारे में भी बताया था, उनके when he died उनके अकाउंट में हार्डली 12 या 13 रुपए थे। और वो जब तमिलनाडु के सीएम रहे 10 साल, तो उन्होंने ये इंश्योर किया कि मैं कुछ और दूँ ना दूँ, लेकिन मैं सबसे ज्यादा स्कूल्स खोलूंगा। और स्कूल्स का ही नतीजा था कि 10 साल में तमिलनाडु में लिटरेसी रेट मैसिवली जंप कर गया। ठीक है, तो वो जो लीडर्स थे और आज के जो लीडर्स उनमें बहुत फर्क है। बट वो, अ, बच्चों को खासकर ब्रेन वॉश करने के लिए माइंड, ये माइंड में डाल दिया जाता है कि बस सबसे अच्छे लीडर अब आए हैं, पहले वाले लीडर कुछ नहीं थे। ठीक है, तो ऐसा भी नहीं है। चलिए, ए, अ, इस पे चलते हैं वापस से। तो यहाँ पे 62 में कूप होता है, फिर 74 में आर्मी एक कॉन्स्टिट्यूशन बना के देती है लोगों को, अ, उनके डिसकंटेंट को एड्रेस करने के लिए। बट यहाँ पर इस, अ, कॉन्स्टिट्यूशन का अगर स्टडी किया जाए तो उसमें ह्यूमन राइट्स जैसी कोई चीज़ थी ही नहीं, सिर्फ ड्यूटीज थी कि आपको स्टेट के लिए ये ड्यूटीज करनी है, वो ड्यूटीज करनी है। फंडामेंटल ड्यूटीज तो दे दी गई, लेकिन फंडामेंटल राइट्स नहीं दिए गए। फिर सुकी वापस आती हैं और एक, अ, प्रोटेस्ट इमर्ज होना शुरू होते हैं।
बट प्रोटेस्ट और ज़्यादा बढ़े इससे पहले ही सुकी को हाउस अरेस्ट कर लिया जाता है। और थोड़ा बहुत नहीं, इन्होंने अपनी ज़िंदगी करीब 20 साल से ज़्यादा हाउस अरेस्ट में गुजारे हैं। हाउस अरेस्ट एक जेल जैसा ही होता है, बस ये है कि आप जिसको जेल की जगह आपके घर में बंद रखा जाएगा हमेशा, राइट। फिर ये प्रोटेस्ट इसी तरह चलते रहे, बट इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ने लगा, इनको नोबेल प्राइज भी मिल गया सुकी को, तो ये और ज़्यादा हाईलाइट हो गई। फिर 2008 तक आते आते आर्मी ने एक न्यू कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया, लेकिन उसने दो चेंजेस इसमें कर दिए। पहला कि पार्लियामेंट में लोअर हाउस में 25% सीट्स आर्मी रखेगी, ठीक है। तो सपोज कीजिए कि अगर मान लो हाउस में सौ सीट है, उसमें से 25 सीट आर्मी रखेगी, ठीक। अगर आपको कोई मेजर अमेंडमेंट करने हैं तो आप लीजिए इसमें, आप इसमें लाइए 80-85% जो भी उन्होंने रखा हो, हमें उनका कॉन्स्टिट्यूशन स्टडी करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। अमेंडमेंट करना है तो इतनी मेजोरिटी के साथ होगा, और आर्मी ने 25% वोट्स अपने पास रख लिए, ठीक है। तो ये इस तरह से आप कभी अमेंडमेंट कर ही नहीं सकते थे जो आर्मी ना चाहे। सिविलियन गवर्नमेंट बैठ भी जाएगी ना तो भी वो अमेंडमेंट नहीं कर सकती कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ज्यादा बड़े, क्योंकि आर्मी ने 25 सीटें अपने पास रखी है। दूसरा, इनको पता था कि सूकी लीडर बननी है आज नहीं तो कल, ओके, अगर कॉन्स्टिट्यूशन आ गया, इलेक्शन होंगे तो ये लीडर बननी है, बहुत पॉपुलर है। तो इन्होंने एक कंडीशन लगा दी उन्हीं को ध्यान में रखते हुए कि आप जो भी प्रेसिडेंट बनेगा यहाँ उसका स्पाउस यानी कि हस्बैंड या वाइफ ये फॉरेनर नहीं होना चाहिए। एंड सूकी पहले ही मैरिज कर चुकी थी एक ब्रिटिश नेशनल से, तो उनको पावर से बाहर रखने के लिए ही स्पेशली ये कंडीशन डाली गई कॉन्स्टिट्यूशन में। और 25 सीट्स अपने पास रख के आर्मी ने यह भी इंश्योर किया कि आप कल को आपकी गवर्नमेंट आ भी जाए तो वो इस तरह के अमेंडमेंट नहीं कर पाएगी। फिर 2010 में इलेक्शन हुए, लेकिन इलेक्शन इतने करप्ट हुए कि जन, आम जनता को वोट डालने ही नहीं जाने दिया। ओके, आर्मी ने अपने ही लोगों से वोट डलवा दिए, आर्मी के से रिलेटेड जो फैमिलीज हुआ करती थी उन्होंने वोट डाल दिए, और आर्मी बैक्ड ही एक पार्टी यहाँ पर जीत जाती है। Okay, United Union Union of Socialist and Development Party ऐसा कुछ करके उसका नाम था, ठीक है, not important that. But USDP एक पार्टी यहाँ पर जीत जाती है क्योंकि इलेक्शन बिल्कुल फेयर नहीं हुए। बट उसके बाद फिर 2015 में जब इलेक्शन आते हैं तब थोड़ा सा I N N L D को वोट शेयर ज़्यादा मिलता है, ठीक है, सरकार बनाने में कामयाब भी हो जाती है। लेकिन 2020 तक आते आते ये बहुत ज़्यादा मेजोरिटी से आती है, ऑलमोस्ट I think 396 seats इन्होंने जीती थी आउट ऑफ 476, ओके, रफली ऐसा ही कुछ एस्टिमेट था। तो मैसिव मेजोरिटी थी, तो कहीं ना कहीं आर्मी को लगा था कि नहीं ये कुछ ज़्यादा हो रहा है, तो 21 में उन्होंने कूप किया ऑन फर्स्ट फेब, और अब जो हालात हैं वो आप देख ही रहे हैं। अब आर्मी ने जब ये कूप किया ना तो वो एक बात समझ नहीं पाई थी कि यहाँ पर ऑलरेडी इतने ज़्यादा एथनिक ग्रुप्स हैं कि अगर आप बैठ भी जाओगे ना पावर में तो इनको कंट्रोल करना आसान नहीं है, और वही हो रहा है। आर्मी ने थोड़ा सा सब्जुगेशन किया था रखाइन स्टेट में, वहां से ये चीज़ें ग्रो हुई और इस वक्त हालात हमारे सामने हैं।
चलिए, अ, थोड़े से कुछ, अ, प्रोजेक्ट्स भी देखेंगे इंपॉर्टेंट। क्यों देख रहे हैं, क्योंकि ये 2023 का क्वेश्चन है। अब इसमें क्वेश्चन देखिए जरा, ट्राइलेटरल हाईवे, यही इंडिया म्यांमार थाईलैंड वाला, it connects Moreh in Manipur to Chiang Mai in Thailand. Okay, तो आपको स्टार्टिंग पॉइंट एंड पॉइंट इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो पी वाई क्यू को ध्यान में रखते हुए ही हम ये सब चीज़ें तैयार कर रहे हैं। यह है हमारा कलादान प्रोजेक्ट, शुरू होता है कोलकाता से, हुगली रिवर से होते हुए, फिर समंदर के रास्ते जाएगा सिटवे पोर्ट तक। अब सिटवे पोर्ट को याद रखिएगा, ठीक है, इंडिया डेवलप कर रहा है इसको। सिटवे पोर्ट से होते हुए पलेटवा तक जाएगा, और ये पलेटवा है आपका चिन प्रोविंस में, ठीक है, जहां पर जो आर्मी लड़ रही है अराकन आर्मी, वो इंडिया के इंटरेस्ट को उतना प्रोटेक्ट नहीं कर रही है, और ये माना जाता है कि इसको चाइना पूरी तरीके से सपोर्ट करता है आर्म्स के थ्रू, एम्यूनिशंस के थ्रू, और कहीं ना कहीं चाइना इसका यूज करके इंडिया के जो कनेक्टिविटी प्रोजेक्शन को डिरेल करने की कोशिश कर रहा है। राइट, फिर यहाँ से सिटवे से पलिटवा तक हम जाएंगे रिवर्स के थ्रू, then highway के थ्रू, और फिर इंडिया के नेशनल हाईवे के थ्रू ऐजवाल मिजोरम तक। ठीक है, सो कोलकाता से लेकर मिजोरम तक आपका ये प्रोजेक्ट जाता है। ये है हमारा, अ, आईएमटी प्रोजेक्ट मोहरे इन मणिपुर, ठीक है, यही क्वेश्चन आया था। यहां से होते हुए हम म्यांमार के थ्रू होते हुए वापस जा, जाएंगे थाईलैंड तक, ठीक है, माओसोट तक, राइट। सो प्रोजेक्ट स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, मोरे से, और जा कहाँ तक रहा है, माओसाट तक, माओसाट तक। और जबकि जो स्टेटमेंट आया था वो गलत आया था, ठीक है, मोरे से स्टार्ट हो रहा है वो ठीक है, बट चियांग माई थाईलैंड तक जा रहा है। देखिए, सो करेक्ट ऑप्शन पूछा गया था तो नन है। बाकी के, अ, प्रोजेक्ट्स हम बाद में देखेंगे, बट the thing is कि आप तीन स्टेटमेंट देख रहे हो यहाँ पे, वो तीन स्टेटमेंट अपने आप में तीन क्वेश्चन के बराबर है। ओके, तो ऐसा नहीं है कि, और आप ऑप्शन देखिए जरा, अगर चलिए आपको ये वाला पता भी हो कि स्टेटमेंट गलत है तो भी क्या आप इसको आंसर कर सकते हो कि क्वेश्चन इस तरह का है, only one statement correct, only two, all three. इसलिए मैं कहता हूँ कि UPSC का जो प्रीलिम्स है वो 10 क्वेश्चन की, अ, 100 क्वेश्चन की बजाय वो 250 क्वेश्चन के बराबर फील होगा आपको एग्जाम हॉल में, राइट। तो इस, इस बात का ध्यान रखिएगा। ओके, अब क्या है कि यहाँ पर लोग माउस शॉट इसको इतना ध्यान से नहीं देखेंगे कि ठीक है होगी कोई जगह, और फिर वहां पर उसने जो नाम दिया है चियांग माई, तो ये कंफ्यूज करने के लिए काफी था बच्चों को। ओके, अ, ये है China, China Myanmar economic corridor. अब ये भी मैं इसलिए बता रहा हूँ कि म्यांमार में इतना ट्रबल चल रहा है, तो ये आता है चाइना के कुनमिंग प्रोविंस से, यहाँ से स्टार्ट होगा एंड ये जाएगा क्योकपी पोर्ट तक। अब देखिए यहाँ पर इस जगह पर है आपका सिटवे पोर्ट, वो इंडिया डेवलप कर रहा है, और क्योकपी पोर्ट कौन डेवलप कर रहा है, ये चाइना डेवलप कर रहा है, ठीक है। सिमिलरली सिचुएशन पाकिस्तान में भी थी, पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट वो डेवलप कर रहे हैं, उसके जस्ट बाजू में हम डेवलप कर रहे थे चाबहार पोर्ट। ओके, तो, अ, यही चीजें हैं जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स थ्योरी आती है चाइना की, उसको चाइना के कंटेक्स्ट में अलग से डिस्कस करेंगे, बट फिलहाल यहाँ पे हम म्यांमार तक ही अपने आप को लिमिट रखते हैं। ओके, तो I hope कि आपको एटलीस्ट ये चीजें समझ में आई हों जो करंट इश्यूज में थी। अब एक बार बस, अ, क्विक ओवरव्यू देखेंगे ओवरऑल जो भी इंडिया के रिलेशंस रहे हैं म्यांमार के साथ और क्यों ये इंपॉर्टेंट है।
अगेन, uh, रिपीटिंग it, ये सिर्फ मेन स्टॉर्मिंग का सेशन है, मैं इसमें सारी चीज़ें नहीं कवर कर रहा हूँ। ओके, और वैसे भी आपको जो क्वेश्चन आएगा ना वो एग्जैक्टली इस तरीके से नहीं आ सकता, वो कंटेक्स्ट में आएगा कि हमारे नॉर्थ ईस्टर्न सिक्योरिटी जो है वो कैसे थोड़ी ट्रबल में आ गई है इस वजह से म्यांमार में जो हो रहा है। तो म्यांमार के रेफरेंस में आपसे पूछा जाएगा, बट पूछा इंडिया का ही जाएगा कि इंडिया की प्रॉब्लम क्या है। और हाँ, यहाँ से जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भाग कर गए थे, अ, मिलिट्री कूप के बाद, ठीक है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो एक्साइल में चले गए थे, तो उन्होंने बनाई एक गवर्नमेंट इन एक्साइल, ठीक है, यानी कि फॉरेन टेरिटरी में वहीं से रूल कर रहे हैं। और इन्होंने साथ में अपनी एक आर्मी भी बनाई जिसको कहा गया पीपल डिफेंस फोर्सेस। ओके, तो ये भी एक फैक्टर है यहाँ पे लड़ रहा है, ठीक है। प्लस जो इनकी आर्मी यानी मिलिट्री जनता गवर्नमेंट है वो भी फाइट कर रही है। और तीसरा ये जो, अ, आपका थ्री ब्रदरहुड अलायंस यानी कि जो एथनिक, अ, ग्रुप्स हैं, ठीक है, ये भी लड़ रहे हैं। तो ये सब आपस में फाइटिंग में लगे हुए हैं यहाँ पर। ओके, और जो इनकी आर्मी है उसी को कहा जाता है तातमादाओ, ठीक है। तो, अ, ये, ये स्टैंड समझ में आए। अब, अ, इंडिया का अगर स्टैंड देखें, इंडिया की प्रॉब्लम ये है कि नॉर्थ ईस्टर्न, अ, जो हमारा रीजन है उसमें ऑलरेडी काफ़ी सारे ग्रुप्स एक्टिव हैं, जैसे, अ, जैसे नागा इंसर्जेंसी चलती है वहाँ पर, ठीक है, अभी तो थोड़ी सी कंट्रोल में आई हुई है। अ, उसी में कुछ ग्रुप्स हैं like I S C N Khaplang, okay, उसी तरीके से I S C N, अ, इसाक मुइवा, ये सब ग्रुप्स हैं। उसके बाद उल्फा हमारा अलग से एक ग्रुप है जो असम में इंसर्जेंसी करता है। इन सब की इंसर्जेंसी, ये लोग क्या करते हैं, ये अटैक वटैक करते थे और फिर जाके भाग जाते थे या तो म्यांमार में या फिर बांग्लादेश में। तो म्यांमार में तो शेख हसीना जी की गवर्नमेंट है तो थोड़ा ईजी हो जाती चीज़ें टैकल करना, ओके, इसीलिए, अ, बांग्लादेश को भी हम अलग से कवर करेंगे मेन स्टॉर्मिंग सेशन में, बट फिलहाल म्यांमार के लिए समझिए। अब सोचिए, एक बार याद कीजिए, हमने एक बार सर्जिकल स्ट्राइक भी की थी म्यांमार में अंदर जाकर, ठीक है, वो म्यांमार की मिलिट्री के कॉपरेशन से ही हुई थी। अब अगर हम इसकी मिलिट्री को हद से ज्यादा क्रिटिसाइज करना शुरू कर दें, जो कि वेस्टर्न कंट्रीज तो कर सकती हैं, यूएसए दूर बैठा है, यूके दूर बैठा है, लेकिन इंडिया अगर मिलिट्री को ज्यादा क्रिटिसाइज करना शुरू कर देगी तो मिलिट्री इनडायरेक्टली इन ग्रुप्स को सपोर्ट करना शुरू कर देगी और वो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को और ट्रबल में डाल देगा, राइट। तो एक तो हमारा सिक्योरिटी कंसर्न आ जाता है कि हम एक हद से ज्यादा नहीं पुश कर सकते, एक हद से ज्यादा हम क्रिटिसाइज नहीं कर सकते इनको, ओके। अ, दूसरी तरफ, अ, दूसरी तरफ आसियान ग्रुप है, उसने भी एक प्रपोजल दिया था इनको कि आप लोग आपस में इस तरह की चीजें कर लीजिए, बट म्यांमार की जो मिलिट्री थी उसने डिनाई कर दिया, हमें नहीं मानना आपका प्रपोजल, इसलिए आसियान इसको मीटिंग में भी नहीं बुलाता अब म्यांमार को। ओके, सिमिलरली चाइना इस, इसका पूरा मिसयूज कर रहा है कि वो सिर्फ अपने, अ, फायदे के लिए देख रहा है कि वो किस तरीके से स्ट्रिंग्स को कंट्रोल कर सकता है, ठीक है, क्योंकि अगर इंडिया चाइना जैसी अगर कोई दोनों देश मिलकर कोई प्लान प्रपोज करते तो वो डिनाई करना इतना आसान नहीं होता म्यांमार के लिए, लेकिन दोनों अपने अपने, अ, वे में इस चीज को हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। ऑलराइट, अ, उसके अलावा, अ, हमारे यहाँ पर मिजोरम, एक तरफ है मिजोरम, ठीक है, एक तरफ है मणिपुर।
मणिपुर में दो, अ, ग्रुप्स हैं मेनली, जो कि हम लोग इतने टाइम से देखते ही आ रहे हैं, मिताई है, कुकीज हैं, ठीक है, कुकी जो कम्युनिटी बोलते हैं, और, अ, मिजोरम में मेजरली कुकीज हैं। अब ये जो कुकीज हैं, ठीक है, इन दोनों के इनके रिलेशन है आपस में, अ, यहाँ की चिन कम्युनिटी के साथ, एक, एकदम एथनिक रिलेशन हैं, और इसलिए हम लोगों ने परमिशन भी दी थी कि आप 16 किलोमीटर इस तरफ जा सकते हो, 16 किलोमीटर इस तरफ जा सकते हो, सिर्फ एक पास बनवा के, अ, रादर देन कोई प्रॉपर वीजा वगैरह, ठीक है। इसको कहते हैं हम फ्री, अ, फ्री बॉर्डर रिजीम, ठीक है। हमने फ्री बॉ-, फ्री बॉर्डर रिजीम दे दी यहाँ पर इनको, लेकिन इसका मिसयूज ज़्यादा हुआ, लोग इधर उधर जाने लगे, ड्रग्स ट्रैफिकिंग बढ़ गई, ठीक है, आर्म्स ट्रैफिकिंग बढ़ गई, आपस में ह्यूमन ट्रैफिकिंग बढ़ गई, तो इससे हमारी जो सिक्योरिटी थी वो और ज़्यादा ट्रबल में आ गई, ठीक है। और फिर ये ओपन बॉर्डर होने की वजह से, अ, 1600 किलोमीटर से ज़्यादा की ओपन बॉर्डर्स है, इस ओपन बॉर्डर्स की वजह से हमारे यहाँ रेफ्यूजी इन्फ्लक्स बढ़ गया। अब मिजोरम के कंटेक्स्ट में मैंने आपको दो चीज़ें बताई भी थी जब यहाँ पर इलेक्शन चल रहे थे कि उन्होंने कहा था देखिए एक तो आप बायोमेट्रिक ले लीजिए जो लोग आ रहे हैं, तो मिजोरम गवर्नमेंट ने मना कर दिया कि नहीं लेना। दूसरा इन्होंने कहा था कि आप अपनी बॉर्डर क्लोज कर दीजिए, तो उन्होंने कहा वो भी हमें नहीं करना, ठीक। तो, अ, मिजोरम इतना ज़्यादा एडमेंट है कि नहीं हमारे ही लोग हैं, अगर इनके साथ वहाँ पर, अ, वायलेंस हो रहा है तो उनको पूरा अधिकार है यहाँ पर आने का। अभी जो फ्री बॉर्डर रिजीम थी इसमें कहा गया था कि आप 72 आवर्स तक करीब स्टे कर सकते हो, 72 आवर्स तक, ठीक है, एक दूसरे की टेरिटरी में। हालांकि जब इंडिपेंडेंस के बाद ये स्टार्ट हुई थी ना, तब ये रिजीम 16 नहीं, ये 40 किलोमीटर्स की हुआ करती थी, 40 किलोमीटर्स की। और, अ, इंडिया तो म्यांमार लोगों को अलाउ करता था कि आप 3 दिन तक स्टे कर लो, बट म्यांमार इंडियंस को अलाउ करता था सिर्फ एक दिन के लिए स्टे करना। ओके, तो ये कुछ करंट इश्यूज हैं जिनके बारे में बात हो चुकी है। थोड़ा सा एक बार फटाफट ओवरऑल भी देख लेते हैं, but I will not go in much detail. हम लोग सिर्फ, अ, डायमेंशन डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या प्रॉब्लम चल रही है, ठीक। देखिए, अ, सबसे पहले, सबसे पहले जो चीज़ हमारे दिमाग में आती है वो है जियो स्ट्रेटेजी। क्यों? क्योंकि म्यांमार हमारे लिए एक, अ, कनेक्टिविटी का पार्ट करता है as a gateway to ASEAN. Ocean समंदर वो अपनी जगह है, ठीक है, बट एक ऑल्टरनेटिव अगर हमें रूट चाहिए थ्रू लैंड तो वो फिर हमें गेटवे म्यांमार के थ्रू ही जाएगा। और हमने प-, पॉलिसी क्या फॉलो की है, act east, act east policy भी एंड, uh, नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी भी। नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी हम लोगों ने बिम्स्टेक के भी मेंबर हैं साथ में सभी, राइट। और इसी के लिए हम लोग इनके साथ कनेक्टिविटी बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट में वही दो आपको मेंशन करने, India Myanmar, uh, Thailand trilateral highway, अ, उसी तरीके से कलादान प्रोजेक्ट, ठीक है। कलादान प्रोजेक्ट, अ, हमारा सिटवे पोर्ट, वो मेंशन करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि चाइना भी बाजू में एक पोर्ट डेवलप कर रहा है, ओके। और दूसरा रीज़न है कि हमें अपने नॉर्थ ईस्ट में जो इंसर्जेंसी है उसको काउंटर करने में मदद मिलती है म्यांमार से, इसलिए हम इनको हद से ज़्यादा, अ, काउंट, अ, क्रिटिसाइज नहीं कर सकते म्यांमार मिलिट्री को, अदरवाइज ट्रबल हमारे रीजन में बढ़ जाएंगे। अब वही बात है ना कि पहले अपना घर बचाओ, दूसरे के घर की आग बाद में बुझाना। ओके, तो हमें अपनी जो काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस हैं उसमें म्यांमार मिलिट्री का कोऑपरेशन चाहिए। हालांकि हम स्टैंड करते हैं कि पीसफुल रेजोल्यूशन कीजिए, जो भी है डेमोक्रेसी को वापस से स्टैब्लिश कीजिए, वो एक आप कह सकते हो कि एक बैकडोर चैनल, चैनल के थ्रू म्यांमार मिलिट्री को कन्विंस करने की कोशिश की जा सकती है। बट अगर हम ओपनली क्रिटिसाइज करना शुरू कर देंगे तो वो चाइना बाहें फै-, फैलाए खड़ा हुआ है, आइए हमारे यहाँ पे तो एक तरह से मिलिट्री रूल ही है, कम्युनिज्म ही तो है उनके यहाँ भी, वन पार्टी रूल। ओके, दूसरा कि हमें चाइना को काउंटर करने के लिए जरूरी है, अगर हम ज्यादा क्रिटिसाइज करेंगे तो फिर चाइना यहाँ पर और ज्यादा गले लगाएगा इनको, ठीक है, काउंटरिंग दी चाइना। तो इसमें आप सिटवे, सिटवे, सिटवे पोर्ट का एग्जाम्पल दीजिए, क्याकप्यू पोर्ट का एग्जाम्पल दीजिए, ठीक है, फिर चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर का एग्जाम्पल दीजिएगा। फिर, अ, नेक्स्ट is illegal migration. Even अब जब हम जो बॉर्डर फेंसिंग करने जा रहे हैं उसमें बांग्लादेश ने भी यही कहा है कि ये फेंसिंग से मदद मिलेगी पूरे रीजन को इलीगल माइग्रेशन से बचने के लिए। अब ये माइग्रेशन में ना वो रेफ्यूजी क्राइसिस वो सब एक अलग इश्यू है, वो अलग से डिस्कस कर लेंगे बाद में, बट अभी के लिए याद रखिएगा कि हमने कोई, अ, जो रेफ्यूजी कन्वेंशन है उसको साइन नहीं किया है। एक रेफ्यूजी कन्वेंशन चलता है वर्ल्ड ओवर, रेफ्यूजी कन्वेंशन 1951, और उसका एक प्रोटोकॉल है, अ, 67 का, ठीक है। We are not member to that, हमने कुछ साइन नहीं किया ऐसा, ओके, लेकिन उसके बाद भी हम लोग मदद करते हैं जो भी रेफ्यूजीज आते हैं, बट हमारी मर्जी है वो, एटलीस्ट वो, वो क्या है कि कोई हमने कन्वेंशन साइन नहीं किया, हम उसके रूल से बाउंड नहीं है, तो at least we have that flexibility, ठीक है, कि हमें किस तरीके से ये, अ, मैनेज करना है रेफ्यूजी क्राइसिस, उनके रूल्स के हिसाब से नहीं करते हैं, तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी वो कल्चरल टाइज वगैरह हैं, बुद्धिज्म 90% पॉपुलेशन उनकी भी बुद्धिज्म है, और बुद्धिज्म के रूट तो इंडिया में ही लाई करते हैं अल्टीमेटली। ओके, now, uh, cooperation के एरियाज की अगर बात करें तो उसमें वो सारी चीजें आ जाएंगी फिर, जैसे इकोनॉमिक कोऑपरेशन अराउंड करीब करीब, अ, ट्वेल्व बिलियन डॉलर का ट्रेड है हमारा आपस में, और ये लीस्ट डेवलप्ड कंट्री मानते हैं हम इसको, तो इसको हम ड्यूटी फ्री एक्सेस भी देते हैं अपने यहाँ पर, ठीक है, टैरिफ में प्रेफरेंस देते हैं हम, और काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट भी किया हुआ है हमारी प्राइवेट कंपनीज ने, जैसे O N G C Videsh limited, okay. उसके बाद हम बे ऑफ बंगाल वगैरह शेयर करते हैं, तो मैरीटाइम रिसोर्सेज भी सा-, अ, आपस में शेयर करते हैं। फिर कॉपरेशन में आपके कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स भी आ जाएंगे, इसको हमें और ज़्यादा बढ़ानी है। और देखिए I M T trilateral highway की बात हम आ-, आज कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले वे बैक इन 2001 हम लोगों ने एक Indo Myanmar friendship road inaugurate किया था, ओके। तो ऐसा नहीं है कि कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट से बात से ही हो रहे हैं, आ, आ, तो वो 2001 का फ्रेंडशिप रोड, उसको भी आप मेंशन कर सकते हो अगर स्पेस रहे, टाइम रहे तो। बाकी कलादान, I am T, ये सब तो आपको मेंशन करना ही है। तीसरा डिफेंस कॉपरेशन पे, डिफेंस कॉपरेशन पे हम मिलिट्री एक्सरसाइज करते हैं अगेंस्ट, uh, मिलिटेंट ग्रुप्स ओनली, जिसको हमने कहा था ऑपरेशन सनराइज।
राइट, इसको जरूर मेंशन कीजिएगा। अ, फिर, अ, मल्टीलेटरल, अ, फोरम्स में कॉपरेशन ज़रूरी है हमारा, जैसे आसियान में, अ, ये है तो हम आसियान में जब भी इंडिया आसियान समिट करते हैं तो इसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा होती है। बिम्स्टेक में हम लोग मेंबर हैं साथ में, उसी तरीके से एक चलता है मेकोंग गंगा कॉपरेशन, उसमें भी, अ, मेंबर्स हैं, ठीक है। उसके बाद फिर सॉफ्ट डिप्लोमेसी की बात कर सकते हो आप, जैसे एजुकेशन में हम स्कॉलरशिप वगैरह देते हैं, खुद खुद सू की हमारे यहाँ दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़ी हैं, राइट। उसके बाद, अ, अ, ह्यूमैनिटेरियन एंड डिजास्टर रिलीफ की बात कर सकते हो, क्योंकि साइक्लोन जब आते हैं तो वो कॉमन ही हिट करते हैं दोनों को। चैलेंजेस की अगर बात करें कि चैलेंजेस क्या हैं, तो चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं और बढ़ते ही जा रहे हैं। सबसे बड़ा चैलेंजेस, चैलेंज तो यही आता है हमारे लिए कि आखिर हम इस मिलिट्री कूप को के साथ डील कैसे करें। एक तरफ है कि we stand for democracy, right, but at the same time दूसरी तर-, तरफ है हमारी इंटरनल सिक्योरिटी के कंसर्न नॉर्थ ईस्ट में, राइट। तो ये एक, अ, हमारे लिए डिलेमा वाली सिचुएशन है कि हम इसको कैसे करें। तो the thing is कि, अ, बेस्ट वे is कि आप ओपनली क्रिटिसाइज ना करें फिलहाल, ठीक है। इनकी जो आर्मी वगैरह है उसके साथ हमें बैकडोर चैनल नेगोशिएशंस करते रहने चाहिए, बैकडोर नेगोशिएशन करते रहने चाहिए कि, अ, आप, आपके मिलिट्री रूल के बाद क्या हुआ है, एथनिक, एथनिक वायलेंस और ज़्यादा बढ़ गया है ना, तो ये ऐसे नहीं चलेगा। आपको डेमोक्रेसी के थ्रू क्या होता है, एक रिप्रेजेंटेशन होता है पब्लिक के पास, वो अपने कंसर्न अपनी वॉइस रेस कर सकती है, बट आर्मी रूल में वो रेस करने का स्कोप नहीं रह जाता और फिर उनके बाद एक ही तरीका बचता है हथियार उठाने का। और इन बैकडोर नेगोशिएशन में हमें जैसे आसियान ग्रुप ने प्रमोट किया था एक, अ, प्रपोजल, ठीक है, इनको साथ में लेना चाहिए एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली चाइना को साथ में लेना चाहिए, क्योंकि अगर इंडिया चाइना आसियान जॉइंटली कोई प्र-, प्रपोजल रखेंगे तो उसको डिनाई करना इतना आसान नहीं होगा म्यांमार के लिए, ओके। और ये एक रॉन्ग मैसेज भी नहीं देगा कि इंडिया क्रिटिसाइज कर रहा है, इंडिया क्रिटिसाइज नहीं कर रहा है, इंडिया सबको साथ में लेकर ये कह रहा है कि इस रीजन की स्टेबिलिटी और पीस के लिए जरूरी है कि ये सब वायलेंस सब बंद होना चाहिए, राइट। और चाइना का कॉपरेशन बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है क्योंकि आप उनकी मिलिट्री को इस हद तक सपोर्ट मत कीजिए। एंड सिर्फ देखिए चाइना को ब्लेम करना ठीक नहीं है। अगर मैं आपको एक यूएन, अ, ऑर्गेनाइजेशन है, I will tell you, uh, the, uh, UN special, uh, rapporteur, okay, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका कहना है कि इंडिया ने वेपन सप्लाई कर रहे हैं मिलिट्री जनता को, ठीक है। कितना सही है कितना नहीं हमें नहीं पता, लेकिन अगर यूएन की बॉडी कोई रिपोर्ट दे रही है तो फिर हमें सोचना चाहिए उसके बारे में, ठीक है। इनका कहना है कि इंडियन, इंडिया ने म्यांमार की आर्मी को हथियार सप्लाई करें। अब क्यों किए होंगे? क्योंकि देखिए हमारा कंसर्न ये है कि अगर ये एथनिक ग्रुप्स का वायलेंस इसी तरह से चलता रहा, और फिर ये ग्रुप कोई एक दो नहीं है, बहुत सारे हैं, तो पावर सेंटर क्या होगा, किससे बात करेंगे हम, ओके, किसके साथ टॉक्स करेंगे। आज चीन, चीन, अ, स्टेट में इंडिया के प्रोजेक्ट्स डिरेल हो रहे हैं सबकी वजह से, और वहां की जो अराकन आर्मी लड़ रही है वो चाइना को के इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्ट करती है, बट हमारे प्रोजेक्ट्स को डिले कर रही है, ठीक है, डेलिबरेटली कर रही है। तो फिर ऐसे में हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचता बट वहाँ की जो जनता आर्मी है उसी को स्ट्रांग बनाना, ओके, ये सब यूएन की रिपोर्ट्स कहती हैं, बट अब रियलिटी क्या है वो हम नहीं जानते।
ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट इज कि ये जो फ्री, फ्री मूवमेंट रिजीम थी 16 किलोमीटर वाली, इसका मिसयूज ज़्यादा हुआ है। तो अब अगर हम इसको क्लोज डाउन करने जा रहे हैं तो इसको क्लोज डाउन करने में Mizoram and, uh, uh, specially that Nagaland, ठीक है, इन दोनों को पसंद नहीं आ रही है ये चीज़। उनका कहना है कि यार हम छोटे-छोटे बॉर्डर हाट लगाते हैं, आपस में हमारा ट्रेड है, आपस में हमारा एक दूसरे के घर आना जाना है, हमारे रिश्ते हैं, हमारे, हमारे टाइज हैं उनके साथ, तो फिर ये ठीक नहीं है, ठीक है। लेकिन इस फ्री बॉर्डर, अ, रिजीम का मिसयूज बहुत हुआ है, एक तो ड्रग्स वगैरह के लिए, ठीक है, काफ़ी ड्रग्स क्रॉस करती है यहाँ पर, अ, इसके अलावा वेपन्स वगैरह काफ़ी ट्रॉल वो करते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट इलीगल माइग्रेशन बहुत ज़्यादा हुआ है, ठीक है। तो ये एक चैलेंज बनता है हमारे लिए, बहुत ज़्यादा रेफ्यूजी इन्फ्लक्स हुआ है। अभी, अभी अगर हम ओवरऑल सबको मिलाएं ना तो अराउंड 55,000 म्यांमार सिटीजन्स इंडिया में रह रहे हैं इस वक्त। यहाँ तक कि वहाँ पे जो म्यांमार की आर्मी थी ना, वो तक उनके लोग भी हार के हमारे यहाँ आए। ओके, एंड सिमिलरली, सिमिलरली कि इस वक्त हाल ये है कि म्यांमार आर्मी को रिक्रूट नहीं मिल रहे हैं, ठीक है, नए लड़के नहीं मिल पा रहे हैं, तो कैसे सर्वाइव कर पाएगा ये रूल। एंड म्यांमार आर्मी में ही लीडरशिप क्राइसिस भी हो रहे हैं कि जिस तरीके की सिचुएशन बिगड़ रही है, दूसरे जो आर्मी में, अ, बड़े लेवल के ऑफिसर्स हैं उनको लग रहा है कि जो जनरल इस वक्त रूल कर रहा है कि ये नहीं हैंडल कर पा रहा है ठीक से, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आज नहीं तो कल वो गिरनी है, बट उससे म्यांमार बिखर ना जाए ये इंश्योर करना भी ज़रूरी है एज अ नेबर, ठीक है। लास्टली चाइना के इनरोड्स जो हो रहे हैं उसको कंट्रोल करना भी ज़रूरी है हमारे लिए, ओके। आई थिंक बस, अ, इतने पॉइंट्स काफ़ी है ना, अ, मतलब हमने पूरा इशू समझ लिया है। बाकी हाँ, ओवरऑल हमें पीपल सॉलिडारिटी ज़रूर शो करनी चाहिए यहाँ पर, ताकि म्यांमार के लोगों को ये ना लगे कि इंडिया ने, अब जैसे ये यूएन की रिपोर्ट आई है, अगर ये यूएन की रिपोर्ट एक म्यांमार सिटीजन या कॉमन मैन पढ़ेगा तो उसको यही लगेगा कि इंडिया बेकार है, उसने तो उल्टा हमारे को, अ, हमारे सब्जुगेशन में साथ दिया वहाँ की आर्मी का। फिर कल को अगर वहाँ डेमोक्रेसी स्टैब्लिश हो भी जाती है तो ये चीज़ें रह जाएंगी दिल में। और एक तो हमने यहाँ पर समझ लिया इशू जो भी था। देखिए again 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 telling you, ये मोस्टली ब्रेनस्टॉर्मिंग का ही पार्ट था ताकि जो करंट में इतनी सारी चीज़ें चल रही हैं वो आपको समझ में आ जाए। बाकी प्रीलिम्स के लिए आपके लिए दो ही चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी, ब्रदरहुड अलायंस और उनका ऑपरेशन, ऑपरेशन 1027, ठीक है। बाकी पूरा इशू आपको समझ में आ गया हो आई होप। ओके, तो ये, अ, सिर्फ एक ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन था छोटा सा, 15-20 मिनट का। So that's it for this session. Thanks for joining. Have a great day and keep learning.